हेलो एवरिवन वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल तो जैसे कि आप सभी को पता है गणिश चतूर्थी आने वाली है तो मैंने उन्हीं से रिलेटिट वीडियो बनाई है यहां मैं फर्स्ट टाइम लिपनार्ट क्रेट करने वाली हूं तो चलो बिना किसी देरी के वीड आफ से दो कि मेर पास इतने भी कहराब सीड़िया। जो मैंने और निकाला लिया अब इसके बीच में कोल और Shell को तो मैंने यहां एंस का सिल का यूज कि ए कि इसके बाद इसके भाद यहांपर मैंने वाइट एक्रैलिक पेंट से से इसको उच्छे से पेंट कर दिया है जिस दिखाई दे तो मैंने यहां एक गड़े जीकि पिचर ड्रो कर लिया है यहां में ले रही हूं मोल्ड़ेट क्ले क्योंकि मोल्ड़ेट क्ले के बिना तो यहां लिप पनाड बनी नहीं सकता इसके जगह हम पुट्टी का भी यूज कर सकते हैं इसको अच्छे से मिक्स करेंगे मिक्स करने के बाद इसे आप जितना पतला कर सकें आप उतना पतला करेंगे आप काफी पतला कर लिया है फैबिकोल की हैल्प से जो भी स्कैच बना है उस पे लगाना है कि पूरी मोल्ड़ीट क्ले को एक संद पूरे पैकट को एक संद मिक्स करके नहीं रखना है क्योंकि यह बहुत जल्दी ड्राय हो जाती है और फिर हमारी जो क्ले हैं वो खराब हो जाती है तो इसलिए मैंने थोड़ा-थोड़ा मिक्स करके यूज किया है अगर आप भी फर्स टाइम इसको यूज कर रहे हैं तो आप भी थोड़ा-थोड़ा ही मिक्स करके इसे यूज करें मैंने यहां कोई इस पेसल टूल नहीं इसके लिए यूज किया है जो भी मेरे पास था उसी से मैंने इसको अच्छे से जो भी इसको शेप देना है दिया है अच्छो आप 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 पैन के तूपन के टूपन के तूपने पाइए हैं तूल से मैंने यहां इसमें डिजाइन क्रेट किया है आप इसमें किसी भी तरीके से इसमें डिजाइन क्रेट कर सकते हैं तो मैंने यहां दो तरीके की डिजाइन क्रेट किया है दैन यहां पर पेंट करना स्टार्ट कर देंगे अब पेंट इसमें अपने चोईस के अकॉर्ड रख सकते हैं तो मैंने यहां बीच में ग्रीन कलर किया है आउटिंग को मैंने यहां वाइट से पेंट कर दिया है बाहर वाले जितने भी पार्ट है अब उसको मैं यहां एक्रेलिक कलर से पेंट कर दूंगी पार्ट हैढ पार मैंने तुम हैं इसका दितने अग्पी नग्राट रखिया हैं alcanz यहां पार्ट हैं तो मियां ओ लाग्पी तुम एक देंगे लिँग में एकना लाग्पिया हैं इसक्दिएंग तो मुकर्पोग ऊप्बगद से वबखिएंगे हैं bir दो जोंगदिएंगें अ जितने भी आउटिंग की थी अब वाइट पेंट करने के पाद यहां मैंने इसके उपर औरेंज पेंट कर दिया है वाइट इसलिए करना सही रहता है जिसे कोई भी अगर हम कलर उस पे लगाना हो तो बहुत एजली अपलाई हो जाता है कर दोंके भी आपलाई भी आपलाई हो डापफंगे साथ बालाई हो बालाई हो जाता है झाल झाल को अगर को अगर कंप्लेट होने के बाद अब मैं यहां इसे डेकुरेट करना है तो डेकुरेट करने के लिए मैं यहां मीरर का यूज़ कर रहे हूं कि अगर अगर मीरर ना हो तो वह थोड़ा अधूरा-धूरा सा लगता है कि अगर को अगर तो लिए झाल सक होगइ। जितना ही डेकुरेट करती जारी थी गंपती बुबा उतने ही सुन्दर लग रहे थे यह राइस का फाइनल लूप